हेलो फेंट्स, मैं अनामी का, मेरे कीचिन में आप सभी का स्वागत है आज मैं मकर्शक करांती इस पेसल तील कुड की लेड़ो की रेश्पी लेकर आए हूँ इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में उतना ही टेश्टी है ये तेन जीजों से बनकर कैयार हो जाता है और समय भी बहुत कम लगता है तो फेंट्स इस रेश्पी को आप ज़रो ट्राइ कीजिएगा अगर आज की मेरी रेश्पी आपको पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए, सेयर कीजिए और कमिंट कर ना मत भूलिए तो चलिए हम मकर सक्रांती एच पेसल तिल और गुर्की लडू बनाना शुरू करते हैं तो हमने जो इंग्रेडियंस लिया है वो है हमने दो शोगराम तिल लिया है जिसे हमने अच्छे से शाफ कर लिया है देश शोगराम हमने गोड लिया है जिसे हम छोटे छोटे टुगडे में तोड लिये हैं और दो चमचल देसी खी लिये हैं तो चलिए हम गैस के तरफ चलते हैं, गैस पे हमने एक कडाही रख लिया है और हम गैस को अन कर लेंगे, कडाही को हम गड़म होने देंगे, कडाही में हम डालेंगे तील और इसे हम मेडियम फ्लेम पे 3-4 मिनट तक भूनेंगे, तील को हमने 4 मिनट तक मेडियम फ्लेम पे भूना है, तो इसमें से हलकी हलकी चटकने की आवाज आ रहे हैं, आप सुन सकते हैं, अब हमें इसे जादा नहीं भूना है, एक अच्छी सी खुस्बू आ जाए, इसमें हलका सा आवाज आने लगे, इसे हम ऐसे हंथेली में लेके म तो आप समझें कि अपना तील भून चुका है, अब हम गयस के ख्रेम को आफ कर लेंगे, और आदे मिनट तक और चलादे रहेंगे, इसे क्या होगा, कडाही गरम है, तो नीचे वाले हिस्ते में तील अपना ज्यादा डार्ट नहीं भून पाएगा, और इसे एक पकर के सहा प्रेट में ट्रांसफर कर लेंगे, अब हम इसी कडाही में डालेंगे, एक चमच देसी घी, खी को अच्छे से मेल्ट हो जाने देंगे, घी मेल्ट हो चुका है, अब हम इसमें गुर्ण डाल देंगे, मेडियम फ्रेम पे हम गुर्ण को पिखनाएंगे, फ्रेम को तेज नहीं करना है, जब तक कि गुर्ण अच्छे से पिखल न जाने, तो दो से तीन मिनट लगता है, गुर्ण अच्छे से पिखल जाता है, तीन से चार मिनिट में अपना गुर्जो है वो अच्छे से मेर्ट हो गया है अब हम इसकी चाशनी तयार कर रहे हैं गैस का फ्रेम हम मेरियम कर लिए हैं और अब इसे हमें कंट्नियूर चलाना है बीच में बिल्कुल ही नहीं रुपना है नहीं तो गुर्जो है वो पेर्दी में लग जाता है तो ऐसे हम दो से तीन मिनिट और चलाती हुई गुर्जो को पकाएंगे फिर चेक करेंगे चाशनी गुर्जो को हमने मेरियम फ्लेम पे तीन मिनिट तक पकाया है आप देखिए गुर्जो में जाग आ गया है और इसका कलर भी थोड़ा थोड़ा चेंच हो गया है अब हम चाशनी चेक करेंगे तो हम एक कटोरी में पानी लेंगे और चाशनी के कुछ ड्रॉप उसमें गिरा प्राइंगे फिर हम इसे अंगुलियों से ऐसे उठा के देखेंगे अब हम चाशनी को चेक करेंगे तो हम चाशनी निकालके ऐसे तोड़ रहे हैं एक तूट जा रहा है इसका मतलब अपनी चाशनी जो है परफेक्ट तैयार हो गई है हम गयस के फ्लेम को आफ कर लेंगे औ तो थोड़ा थोड़ा टिल डालेंगे और इसे चलाते रहेंगे बडा बड़ तो ऐसे हम तिल को डाल देंगे और चमच से चलाते रहेंगे से देखिए हमने इतना चास्णी बनाया था उसमें तील अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इसे हलका सा ठंधा होने देंगे नहीं तो यह हाथ में सिपकने लगेगा तो हम इसे एक मिनट तक ठंधा करेंगे अब हम कडाही को गय से उतार लेंगे और हम चमच लेंगे और चमच से एक चमच हम तील निकालेंगे और इसको दुसरे चमज के सहारे ऐसे पहले गोल करेंगे इससे क्या होगा तील जो है थोड़ा ठंडा हो जाएगा फिर हम इसे हधेली में लेके और ऐसे गोल कर देंगे तो यह अपनी परफिक लड़ू बनकर तयार है आप ध्यान से देख सकते हैं कितनी बढ़ियां लड़ो बनी है तो बागी के भी हम लड़ो ऐसे ही बनाएंगे चमज से हम थोड़ा सा निकालेंगे पोर्ष्चन और दूसरे चमज से इसे ऐसे कर लेंगे फिर हम इसे हधेली में लेके और ऐसे गोल कर देंगे ये बड़ा ही टेश्टी बनकर तयार होता है हाँ ये प्रोसेश हम बहुत ही फास्ट करेंगे क्योंकि गूर अपना जादा ठंडा हो जाएगा तो लड़ू बनाना हाड हो जाएगा तो हम जल्दी जल्दी इसे करेंगे घर में कोई दो मिम्बर हो तो मिलके कर सकते है अकेले हो तो स्पीड बढ़ा दीजिए तो हम एक एक चम्मच निकालेंगे और हाथ में लेंगे इससे क्या होगा एक ही साइस की अपनी तील की लड़ू तयार होगी तो आप देखिए कितनी बढ़ियां लड़ू बनकर तयार हो रही है हमने तील के लड़ू को तयार कर लिया है मकर शक्रान्ती इस पेसल तील हुड की लड़ू बनकर तयार है इसे बनाना बखुत ही आशान है और खाने में उतना ही टेस्टी है इसे शक्रान्ती श्पेसल तो कहते हैं पर ठंडी की सीजन में आप इसे कभी भी बना के खा सकते हैं यह बड़ा ही हेल्जी लड़ू आना जाता है तो इस रेश्पी को आप जरो ठ्राई कीजिए अगर आज की मेरी लड़ू की रेश्पी आपको पशंद आए तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमिट करना मत भूली धन्यवाद